सो दोस्तो सीपी प्लस ने यहां पर लॉंच कर दिया है इंडोर के लिए कलर नाइट विजन कैमरा अभी तक हमने अपने इस पूरे पूरे चैनल के अपर जितनी भी हमने वाइफाई कैमरा का रिव्यू किया है वो सारे के सारी अगर मैं इंडोर कैमरा की बात करता हूं चाहे वो हिक विजन हो चाहे वो दहुआ हो चाहे वो सीपी प्लस हो इंडोर के लिए कलर नाइट विजन 5 1 dash जो कि एक 5 Megapixel का camera है ये कुछ box अगर मैं देखने में बात करूँ उनका ordinary जैसे CP Plus का box है वैसा ही box हमें यहाँ देखने को मिलता है यहाँ पे जो इनका नई technology है Easy Light वो यहाँ पे mention है पूरा Ambosys के अंदर है ठीक था कि है अगर मैं इसके box के content की बात करता हूँ तो हमें यहाँ पे मिल जाता है एक 5 Megapixel का full color camera जैसे मैं अपने वीडियो के starting में बचा चुका हूँ यह full color camera है day में भी color है, night में भी color है human body detection के साथ आता है motion tracking system के साथ आता है सबसे खास बात जो CP Plus ने इस camera के साथ किया है वो एक supported arm weave camera है इसका क्या मतलब है कि अगर हम इसको किसी NVR के साथ connect करना चाहें like दववा के NVR के साथ या हीक्विजन के NVR के साथ तो हम easily इस camera को यहाँ connect कर सकते हैं inbuilt siren system के साथ आ जाता है मतलब इसके अंदर अगर इसको कोई भी detection मिलेगा तो यहाँ पर siren करने लग जाएगा CP Plus के almost हमने सारी cameras का यह review किया हुआ है last video जो हमने बनाया था जिसके अंदर हमने comparison किया था 2MP, 3MP, 4MP उस video पर आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है अपने इस channel के ओपर complete आपको detail देने वाला हूँ इस camera की जिसके अंदर इसका हम लोग बात करेंगे night vision के बारे में, day vision के बारे में कैसा इसका overall clarity है तो यह कुछ इसकी detail थी तो चलिए फटा-फट से इसको यहाँ open करते हैं तो इसकी बस वो ordinary जो इसमें आता है, seal आता है, वो है हम इसको यहाँ से इसको open करेंगे open करने के बाद सबसे पहले same हमें एक यहाँ पे camera का box मिल जाता है कुछ यहाँ पे इसके cards मिल जाते हैं, cp plus से इसके अंदर यहाँ पे दे रहे हैं download जो इसकी नहीं application है जो cp plus नहीं नहीं application लाँच की है यह इसका download link card है इसको scan code से scan करके आप यहाँ पे application को download कर सकते हैं तो यह कुछ detail सी अगर वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ इस box के अंदर यह overall contain देखने को मिल जाता है मैं थोड़ा इसको side कर देता हूँ तो सबसे बहले हम open करते हैं चोटे वाला box इसमें देखते हैं क्या क्या हमें देखने को मिलता है यहाँ पे हमें सबसे बहले तो मिल जाता है यहाँ इसका जो एक charge adapter है यह इसकी cable है यहाँ पे यह cable हमें देखने को मिल जाती है तक्रीबन एक मीटर की केबल है, हम इसको यूज कर सकते हैं, वैस्तों वायर को extend करने के लिए हमें दो कोर की केबल, हम जो अपने अडॉप्टर के साथ लगाते हैं, वो हम लोग हमेशा ही यूज करते हैं, तो ये इसका हैं अडॉप्टर देखने को मिल जाता है, ये कुछ connect करके अपने इस तरीके से इसको हम यूज कर सकते हैं, तो ये कुछ details होगी हमारी tools की, और वहीं पर बात करते हैं camera की overall कैसा है दिखने में, नया है, so दोस्तों फाइनली ये निकल गया है, CP plus से आने वाला camera मैं इसको clean कर देता हूँ, यहाँ पर मैंने इसको design frame के ओपर ये पूरा का पूरा camera बना हुआ है, बस हमें जो extra देखने को मिल जाता है, यहाँ कुछ lights भर-भर के दिया है, यहाँ पर CP plus ने, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, लाइटे मिल जाती हैं दोस्तों, मतलब आप इसका look at the front आप इसका front देखिए कितना ही जबरदस्त है, मतलब यहाँ जो मुझे front में देखने को मिल रही है, वो जो चार है, वो हमारी yellow color की light है, जो for sure इसके अंदर LED lights होंगी चार हमें यहाँ पे कुछ red lights देखने को मिल रही है, जो कि इनकी infrared light आती है, जो red color की होती है तो यह कुछ overall detail है प्लास्टिक की बात करता हूँ, तो इनका जो standard quality है, प्लास्टिक का वो ही है CP Plus का back side में आपको यहाँ पे इसका scanner मिल जाता है, जिससे अंदर आप यह camera को यहाँ add करके scan कर सकते हैं, model number और कुछ basic details हैं प्लस इसके साथ-साथ यहाँ पे हम लोग इस adapter को यहाँ connect कर सकते हैं, यह इस तरीके से यहाँ laptop, इस तरीके से हमारा camera यहाँ पे connect हो गया है तो देखिए और बताइए कैसा लग रहा है यह overall camera मुझे personally बहुत अच्छा लगा, मुझे personally इसका जो front look है वो बहुत अच्छा लगा बहुत जबर्दस लगा है, बाकि इसको फटाफ़र से चला के देखते हैं, कैसा overall यह performance देता है, तो इसको फटाफ़र से पहले मैं प्लक कर देता हूँ so दोस्तों फटाफ़र से हम अपने phone के ओपर आजाते हैं, और application को install करते हैं, मैं यहाँ पर Google Play Store पर आजाता हूँ, इसकी application थोड़ी से अलग है, जो हमारी पुरानी Easy Cam के नाम से application आती है, CP Plus की अभी उन्हें अपनी पूरी application change कर दी है, जो नई application है वो है यहाँ पर Easy Live के नाम से, यह Easy Live की नाम से application है, यह आप देख पा रहे होंगे screen के ओपर, मैंने जैसे अलड़ी इसको install की हो है, मैंने यहाँ पे open कर ली है अलड़ी यह camera added है, edit करने के लिए मैं आपको फिर भी दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे plus पे जाएंगे, plus पे जाने के बाद यहाँ 4G, 5G camera जो इसका है यहाँ पे 4G, 5G camera कर सकते हैं, बट हमारे 5G, 4G camera नहीं है दोस्तों, हमारे एक Wi-Fi camera है, तो Wi-Fi camera पे जाके हम play ले, enable करेंगे enable करने के बाद, same हमें वोई procedure follow करना होगा, अपने Wi-Fi के साथ हम लोग यहाँ connect करेंगे, and camera को यहाँ इस तरीके से दिखाएंगे इस तरीके से हमें यहाँ camera को दिखाना होगा, अभी आप जैसे देखेंगे, यह सर्चिंग कर रहा है device को क्योंकि device मेरा अल्यड़ी यहाँ पे add था आप देखेंगे कि यहाँ पे सबसे पहले add था तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ overall यह कैसा है, आप easy तरीके से इसको यहाँ पे add कर सकते हैं, बस आपको यहाँ पे दिखाना होगा, इसका scan code और camera आपके phone के ओपर यहाँ पे install हो जाएगा दोस्तो, so यह है हमारा overall camera, overall इसकी performance आप देखिए, कैसा लग रहा overall, clearty personally मुझे बहुत अच्छी लग रही है काफी smooth है यहाँ पे वाव महला इसका जो response है response बहुत जबर्दस होने वाला है मैंने CB plus के already बहुत सारे cameras यहाँ पे test की हैं, बट इसका जो performance है, मुझे personally बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तो, overall अगर मैं इसकी clarity की बात करता हूँ, clarity काफी अच्छी है, इस टेम यह डेवी जन है सारा lights वगरा, on है, मैं इसको थोड़ा से जूम भी करता हूँ, वाव तो आप देखेंगे, जूम करने के बाद मतलब face एकदम इतना एकदम clear यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, हम किसी text के ओपर चलते हैं हम हम इधर चलते हैं यह आप देखेंगे not bad, मतलब काफी हद तक cp plus नहीं है, आपने आपको improve किया है, in terms of clarity, quality मतलब, काफी हद तक improve किया है आप देख रहोंगे कितना, मतलब, बहुत दूर है यह object और फिर भी मैं zoom करके यह easily, अराम से यहाँ पढ़ पा रहा हूँ, देख पा रहा हूँ काफी अच्छा है, डेविजन इसका काफी अच्छा है, दोस्तों, आप देख सकते हैं मतलब, overall, colors की बात करता हूँ, वो भी काफी अच्छा है अगर मैं इसके mic की बात करता हूँ, hello hello इसका two way talk हम लोग, hello camera और phone दोनों साथ में है, तो इसलिए यह सारा का सारा problem यहाँ पर आ रहा है इसको मैं बंद कर देते हैं, अब आज भी काफी loud है, मतलब, अगर मैं इसके comparison करना चाहूँ, each week के साथ, तो काफी better है काफी better है अगर मैं बात करता हूँ, इसके previous cameras के साथ, तो उससे भी मैं इसको compare करता हूँ तो इसका voice काफी हद तक better है दोस्तो, तो यह कुछ इसकी overall application है, सबसे पहले हम एक-एक करके समझते हैं इसके functionalities को सबसे पहले मैं settings पर चलता हूँ, settings पर चलने के बाद सबसे पहला option यहां देखने को मिलता वो आता है motion detection sensor का, motion detection पर जैसे जाते हैं, तो यहां इसके overall features हमें देखने को मिल जाते हैं, motion detection मिल जाता है, motion detection sensitivity हम यहां से medium, high, low यहां पर कर सकते हैं, बाकी इसके साथ साथ हमें motion tracking मिल जाता है जैसे अगर हम लोग यहां पर इसको on कर देते हैं and जैसे इसका मैं motion आपको दिखाऊँगा, मैं विकरम जी से request करूँगा, विकरम जी थोड़ा सा एक बाद move करेंगे please आप देखेंगे कि यह camera कैसे यहां पर move कर रहा है, थोड़ा सा इधर move कीजिए बहुत अच्छे से यहां पर track कर रहा है दोस्तो, बहुत बहुत बैटरियन तरीके से यह track कर रहा है, आप देखेंगे कितने अच्छे से यहां पर tracking कर रहा है मतलब overall काफी अच्छा experience है अगर इसके motion tracking की बात करता हूँ तो काफी अच्छा experience है हमें देखने को मिल रहा है CP plus की तरफ से motion tracking बहुत अच्छा काम कर रहा है बाकि इसके लाव motion tracking हम यहां period भी डाल सकते हैं कि हमें all day चाहिए, day night चाहिए या हम उसमें customize कोई timing डालना चाहते है वो भी बहुत अच्छा feature यहां पर add-on किया है CP plus ने siren setting से हम लोग यहां siren setting कर सकते हैं अगर को motion detection होता है तो वो कितनी देर के लिए siren होगा अगर हम customize कोई tone बनाना चाहते हैं वो भी हम कर सकते हैं यहां हम अपनी voice के अंदर मतलब अगर suppose करते हैं मैं अपना यहां पर जो voice है hello hello निकलो यहां से हटो यहां से क्या कर रहो यहां पर यह जैसे भी मैंने यहां पर अपना voice यहां record की लिए है मैं आपको यहां दिखाता हूँ इसको हम यहां पर save कर देते हैं इसको हम confirm कर देते हैं यहां से हमने इसको confirm कर दिया देखो यहां से पर कितना अच्छे तरीके से यह काम कर रहा है मतलब अगर हम इसका siren on कर देते हैं कितनी देर के लिए बजएगा कब बजएगा कब motion detection होता है यह automatically हम यहां से complete यहां पर हम define कर सकते हैं बहुत अच्छे अच्छे feature इस cameras के अंदर मुझे देखने को मिल रहा है notification हम लोग यहां पर push message alert जो हमारी application के अंदर आता है हम लोग इसकी साथ-साथ human body का detection कर सकते हैं message push up कर सकते हैं किस time तक किस time तक चाहिए message interval हम लोग यहां पर fix कर सकते हैं काफी अच्छे options हैं यहां पर हमें देखने को मिल रहा है इसमें एक option यहां पर देखने हूं मिल रहा है recording settings यहां पर हम अपनी जो SD के अंदर recording है वो हम कैसी करना चाहते हैं SD में quality कैसे रखना चाहते हैं वो भी हम लोग यहां पर define कर सकते हैं कि standard में रखनी है high definition में रखनी है recording का हम लोग यह mode भी select कर सकते हैं almost हमें AI से related सारे के सारे features में इस camera के अंदर देखने को मिल रहे हैं मतलब 2024 का मैं अभी तक का जो मैंने देखने वाला camera है in wifi segment में बहुत अच्छा camera है यहां देखने को मिल रहा है जिसके अंदर सारे के सारे AI based features हमें देखने को मिल रहे है clarity भी काफी अच्छी है काफी fine quality हमें CP plus की देखने को मिल रही है दोस्तो इसके अंदर एक 2 megapixel का भी variant आता है आप उसको भी try कर सकते हैं same function आपको 2 megapixel में मिलेंगे बर जो difference आएगा वो quality का difference आएगा अगर आप इन दोनों का comparison वीडियो चाहते हैं तो हमें नीचे comment जरूर करके बिताएगा दोस्तों और ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो एक like जरूर करके जाएगा और नए पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं नए है हमारे चैनल पर तो चैनल को please subscribe भी करके जाहिएगा बहुत मैनत लगती है इन सारी वीडियो को बनाने में तो चलिए वापस आते हैं हम अपनी वीडियो पर और आगे की बाते करते हैं तो इसके अंदर हमने यहाँ पर time recording हम लोग यहाँ save कर सकते हैं time recording हम लोग यहाँ add कर सकते हैं PTZ control का option मिल जाता है हम लोग PTZ control कैसे चाहते हैं वो हमें यहाँ सारे options मिल जाते हैं बहुत बहतरीन camera है यह advanced setting के अंदर जाते हैं तो हमने यहाँ wifi के setting है signal strength हमें यहाँ बता देता है कोई camera को हमें reset करना है कोई हमें device voice prompt यहाँ पर on करना है off करना है वो सारे आप advanced settings के यहाँ कर सकते हैं तो यह कुछ deep की settings थी अगर हम main settings की बात करते हैं तो यहाँ में सबसे पहले तो यहाँ volume का मिल जाता है यहाँ पर मतलब हम यहाँ से इसको हम control कर सकते है अब यह बार-बार बोलता रहेगा क्योंकि सामने हमारे विक्रम जी बैठे हुए मतलब कितना अच्छे से यह काम कर रहा है मैं यहाँ पर इसको बंद कर देता हूँ तो अभी वो stable हो गया है वो हीलेंगे विक्रम जी उटके एक बार हीलेगा थोड़ा सा देखिये मतलब कितना अच्छे से यहाँ पर यह काम कर रहा है अब मैं इसका यहाँ पर detection यहाँ ओफ कर देता हूँ motion tracking बंद कर देता हूँ बैट जाए विक्रम जी तो यहाँ पर हमें बंद करने के लिए जो इसका साइरन वाला सिस्टम है यहाँ से हमें इसको बंद करना पड़ेगा इसको human detection को बंद करना पड़ेगा ये जैसे मैं इसका siren बंद किया human detection बंद किया तो यह यहाँ पर jud 매 पर चुप हो गया कर सकते हैं इंडोर के लिए प्लैन कर सकते हैं आउड़ वाटर प्रोटेक्टिव नहीं है बर आप उन जगा पे इसको प्लैन कर सकते हैं जहां पे डस्ट और पानी ना आता हो दोस्तो तो यह कुछ बेसिक फीचर थे बाकि इसकी लाइट की बात करते हैं तो हम आप इसको यह क्या फीचर देखने को मिलता है जिसको हम पेट्रोल बोलते हैं पेट्रोल फीचर के अंदर क्या है कि यह कैमरा ओटोमेटिकली यहां पे मूव करता रहेगा जैसे आप देखेंगे यहां पे यहां पे ओटोमेटिकली मूव करता रहेगा आप यहां पेटोमेटिकली मूव क इसमें अभी किया हुए बट ये camera आटोमेटिक लिया कुछ-कुछ time के लिया move कर रहा है जो की बहुत ही भैतरिन feature है, बहुत ही अच्छा feature है हमार को काफी helpful होने वाला ये complete ये feature तो ये कुछ इसकी basic detail थी day vision के बारे में वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ इसकी night vision की तो सबसे पहले मैं विक्रम जी को request करूँगा विक्रम जी थोड़ा एक बड़ी lights off कर दीजे, हम इसका night vision भी करने वाले है so दोस्तों अभी आप जो देख रहे हैं वो एक night vision का वीडियो देख रहे है मैं आपको front में आके दिखाता हूँ इसका overall clarity कैसा है हमारा एक image का camera लगा हुगा है वो भी यहाँ पर दिख रहा हुगा आप देखेंगे इसका night vision का overall clarity कैसा है आप मुझे बताइएगा कि आपको कैसे लग रहा है मेरे को personally बहुत अच्छा लग रहा है अगर मैं comparison करना चाहूँ इसको आपको zoom करके भी यहाँ दिखाता हूँ एकदम face के एकदम clear है एकदम sharp है मतलब overall मेरे office में यहाँ मैंने सारी lights यहाँ पर off कर दी है इस तर्ब बिल्कुल आप जो यह video देख रहे हैं देख रहे हैं कुछ भी यहाँ पर visible नहीं है मतलब complete dark है इस तर्ब जो light जल रही है सिफ और सिफ camera की light जल रही है दोस्तों जो आप screen पर देख रहे हैं हो यहाँ पर एक camera की light आप लोग यहाँ देख रहे हैं white light है बहुत अच्छी light है बहुत bright light है indoor के लिए आप इसको use कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है आप यहाँ से इसको off भी कर सकते हैं अभी जैसे मैंने slide को यहाँ आफ कर दिया है तो आप देख रहे होगे जो आप vision देख रहे हैं यह आप यहाँ पर black and white यहाँ vision आप देख रहे हैं अपने घर के लिए कहीं पर भी हम इसको plan कर सकते हैं overall इसकी performance मुझे काफी अच्छी लगी काफी बहतर लगी यहाँ पर हमारा एक इजवीज का camera चल रहा है तो उसकी light यहाँ पर आ रही है जैसे ही मैं इसको यहाँ पर लेके जाता हूँ मतलब इसका sensor काफी अच्छे से यहाँ काम कर रहा है काफी smooth तरीके से यहाँ पर काम कर रहा है आप इस camera को यहाँ पर select कर सकते हैं दोस्तो तो दोस्तो यह कुछ information थी CP Plus के नए indoor camera के लिए जो की Wi-Fi camera है आप इसको Wi-Fi के साथ connect करके अपने NVR के साथ भी यहाँ connect कर सकते हैं अगर आपको इसका live demonstration वीडियो चीए तो आप नीचे हमें comments करते हैं यह वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आया तो एक like जरूर करके जाए और इसी तरीके की informative वीडियो security से लेटे नए-ने product हम लोग लेके आते रहते हैं अपनी इस channel के ओपर अगर आप नहीं हैं तो हमारे channel को subscribe करके जाएं थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आया तो एक like जरूर करके जाएं अगर आपके family friends में भी किसी को भी requirement हो कुछ इस तरीके के solution की कोई ऐसे solution देख रहे हूँ कि जो color night vision के साथ हो indoor हो तो आप उनको ये वीडियो शेयर जरूर कीजे दोस्तों वो आपको thank you जरूर करेंगे धन्यवार